अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Mera Ghar Meri Jannat। तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो यहाँ पे नए व्लॉग की शुरुआत हो चुकी है, मॉर्निंग का टाइम है और सारे जो routine के काम है ना वो ऑलमोस्ट हो चुके हैं। और मैं आ गई हूँ किचन में क्योंकि आज मुझको बनाना है garam masala। ये home made garam masala मैं तैयार कर रही हूँ। मैंने आपसे वादा किया था कि जब भी बनाऊँगी आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पे जो भी मैंने garam masale लिए हैं वो इस तरह है कि बड़ी इलायची ले लिया है मैंने, ग्रीन इलायची, लौंग, काली मिर्च, पत्थर के फूल और उसके अलावा दालचीनी, लौंग और शाह ज़ीरा लिया है, कोरिएंडर लिया है और थोड़े से गुलाब की पंखुड़ी लिए हैं और इसके साथ लिया है मैंने जायफल। अब मैं जो garam masala बनाती हूँ ना, इसमें सारी वो चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ जिसमें सिर्फ खुशबू हो। देखिए, हम लोग जो बाज़ार से garam masala लेते हैं ना, उसमें कोरिएंडर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। उसके अलावा तेज़ पत्ता वो लोग बहुत ज़्यादा डालते हैं और उस रेड चिली पाउडर या रेड चिली भी डालते हैं। तो मैं ये सारी चीज़ें अवॉइड करती हूँ क्योंकि garam masale में मुझे नहीं लगता कि इन चीज़ों की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले लिया है ताकि मसालों को थोड़ा सा रोस्ट करूँ। तो यहाँ पे जो दालचीनी है ना वो मैंने इस तरह से तोड़ के डाली क्योंकि जब हम इसे ग्राइंड करेंगे ना तो वो इजीली पिस जाए आसानी से, इसलिए तो ये सारे खड़े मसाले जो है वो हम मैं डाल दूँगी इसमें। अच्छा, बादियान का फूल नहीं, यहाँ पे जायफल और हाँ बादियान का फूल भी मैंने डाला है। और ये सारी चीज़ों को अब मैं कढ़ाई में डाल के इसे लो फ्लेम पे हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे ताकि इसमें एक अच्छी सी खुशबू आ जाए। और ये जो जायफल है ना, इसको मैं थोड़ा तोड़ के डालूँगी ताकि पीसने में आसानी हो जाए बस, और कुछ नहीं। और जायफल की भी एक अपनी बहुत ही अच्छी खुशबू होती है। और ये जो मसाला मैं तैयार कर रही हूँ ना, ये आप किसी भी recipe में डाल सकते हैं, चाहे आप बिरयानी बना रहे हो, कोरमा बना रहे हो या नॉर्मली घर का जो भी चिकन का सालन वगैरह हम बनाते हैं, ग्रेवी बनाते हैं, उसमें भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो है ना क्वांटिटी में हाफ़ लगता है। सपोज़ कि अगर आ, हम बाज़ार से जो garam masala लाते हैं ना वो अगर हम वन टीस्पून डाल रहे हैं तो ये सिर्फ हाफ़ टी स्पून में ही हमारा काम हो जाता है, क्योंकि ये इतना स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला garam masala तैयार होता है। तो अभी सारी मसाले जो है ना वो अच्छी तरह से भून गए हैं। क्रैकर की आवाज़ आ रही है, क्रैक हो रहे हैं मसाले। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है कोरिएंडर और साथ में गुलाब की पंखड़ी मेरे पास थी वो मैंने डाला। अगर ये ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, उसके बगैर भी हमारा garam masala बहुत अच्छा रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर है तो आप इसे ज़रूर डालिए, क्योंकि इससे बहुत ही प्यारी सी एक खुशबू आ जाती है हमारी recipe में और मसाले में। तो मसाला भुनने के बाद मैंने इसे प्लेट में निकाल दिया ताकि वो ठंडा हो जाए, और जैसे ही ये ठंडा होगा तो फिर हम इसे पीस के रख लेंगे। तो अब मैं तैयारी कर रही हूँ पिज़्ज़ा की, क्योंकि आज मेरे बेटे को बड़ी साइज़ का एक पिज़्ज़ा चाहिए था, क्योंकि वो उसने अपने दोस्तों से प्रॉमिस किया था कि आज वो पिज़्ज़ा लेकर आएगा सबके लिए। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ी साइज़ का एक पिज़्ज़ा रेडी किया है। ये चिकन चीज़ पिज़्ज़ा है और इसकी कंप्लीट वीडियो अगर आपको recipe देखनी है तो आप मेरे चैनल पे ऑलरेडी मैंने जो मेरे बेटे की जॉब का सेलिब्रेशन थोड़ा सा हल्का सा जो पार्टी दिया था उसका फर्स्ट डे की, तो उसमें मैंने बनाया था और आपके साथ में recipe भी शेयर की थी। तो आप वो चैनल वो वीडियो ज़रूर देखिए, आपको कंप्लीट recipe मिल जाएगी। और ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी पिज़्ज़ा बनके तैयार होता है। इसका बेस भी मैं घर में तैयार करती हूँ और सबको बहुत पसंद आता है और बहुत ही अच्छा है। ऐसा पिज़्ज़ा आपको I am sure के बाहर नहीं मिलेगा खाने के लिए। तो एक तो ये है कि हम जो चाहें जिस तरह की वेजिटेबल चाहें डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज और कैप्सिकम डाल दिया है, चिकन डाल रही हूँ और उसके बाद मैं डालती हूँ इस पर थोड़ा सा सिजलिंग कर लेते हैं, जैसे पिज़्ज़ा सिजलिंग होती है, फिर ऑरिगानो और चिली फ्लेक्स, इससे मैं सिजलिंग कर लेती हूँ। और फिर उसके बाद में थोड़ा सा मायोनीज़ और मेल्टेड चीज़ जो है वो डालने के बाद मोज़रेला चीज़ ग्रेटेड करके डाल के इसे बेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बेक हो चुका और उसके साथ में मैंने फ्राइज़ वगैरह सॉस वगैरह दे दिए थे और सबको बहुत ही पसंद आया। तो अब यहाँ पे ये मसाले जो है ना ठंडा हो गया था तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और अच्छी खासी क्वांटिटी मसाले की बन के तैयार हो गई है। छः से आठ महीने अभी मुझको इसकी तरफ़ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। और ये काफ़ी दिनों तक चलता है। जैसे मैंने बताया ना कि जो हम जो बाज़ार से मसाला लाते हैं उसकी हाफ़ क्वांटिटी लगती है, क्योंकि ये इतना खुशबूदार मसाला होता है। इसमें सारी चीज़ें हमने जो डाली है ना वो खुशबू वाली डाली है, तो बहुत ही खुशबूदार ये मसाला, garam masala जो रियल होता है ना वो बन के तैयार होता है। तो ये देखिए, एक ये छोटा वाला जार और ये एक डिब्बी garam masala बन के तैयार हो गई और ये हमारा garam masala रेडी हो गया। और आज मैं बना रही हूँ अफ़गानी chickentikka. तो उसके लिए चिकन को मैरिनेट करना था मुझको, तो मैंने एक बाउल में ले लिया कर्ड, दही ले लिया है क्वार्टर कप से थोड़ा ज़्यादा, उसमें डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट और सॉल्ट डाल के सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है दही के साथ में। और मैंने बोनलेस चिकन लिया है हाफ़ के जी के करीब और उसको टिक्का बोटी में कट कर लिया था और धो के रखा हुआ है, तो बस वो इसमें डालूँगी और अच्छी तरह से मिक्स करके मैरिनेट करके ढक के रख देंगे, ताकि जब मुझे बनाना हो ना तो हमारा चिकन जो है वो हमको अच्छी तरह से मैरिनेट हुआ हुआ मिले। और इसी के साथ में मैं बना रही हूँ पनीर मलाई कोफ्ता। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर हंड्रेड ग्राम जो है पनीर ले लिया है और इसे ग्रेटेड कर लूँगी। पनीर को ग्रेटेड करना चाहे तो हम हाथ से भी इसे क्रम्बलिंग कर सकते हैं, लेकिन ग्रेटेड करने से इसका डो अच्छी तरह से तैयार होगा। इसके साथ पे ही मैंने ले लिया है दो मीडियम साइज़ के आलू, जिसे मैंने बॉईल कर लिया था, उसे भी ग्रेटेड कर लेना है पनीर के साथ में। आलू और पनीर ग्रेटेड करने के बाद हम थोड़ा से मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर है ना कोफ्तों में मैं डालूँगी सॉल्ट, उसके साथ ही मैं डालने वाली हूँ चिली फ्लेक्स। यहाँ पे मैंने टू टीस्पून चिली फ्लेक्स डाला है और थोड़ा सा कोरिएंडर, फ्रेश कोरिएंडर मैं डालूँगी फाइन चॉप करके। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके ना एक डो फॉर्म में हम लेके आ जाएँगे। अच्छा, इसको बाइंडिंग के लिए मैं इसमें डालने वाली हूँ थ्री टीस्पून कॉर्नफ्लावर और वन टीस्पून मैदा। और अब इन सारी चीज़ों को ना हम अच्छी तरह से मिक्स करके एक डो फॉर्म में लेके आ जाएँगे। एक डो सा तैयार हो जाएगा और इसमें बिल्कुल भी हमको कोई पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। पनीर और आलू के साथ में ये अच्छी तरह से जो है ना बाइंड हो जाएगा।
और डो तैयार होने के बाद हम इसे रख देंगे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में। और जब तक हम बॉईल कर लेते हैं अनियन जो हम इस्तेमाल करने वाले हैं ग्रेवी के लिए, तो यहाँ पे स्मॉल साइज़ के फोर अनियन को है ना मैंने बॉईल कर लिया पाँच से सात मिनट के लिए। और अब हम बना लेते हैं कोफ्ते। तो थोड़ा सा ऑयल मैंने हाथ पे लगा लिया है और ताकि ये जो डो है ना वो चिपके नहीं हाथों में। और बस अब जो कोफ्ते हैं ना, आपकी अपनी चॉइस है कि आप जैसे चाहे बना सकते हैं, चाहे आप राउंड में बनाइए या इस तरह से लंबूतरे थोड़े से बनाइए। तो मैंने तो थोड़ा से ये कटलेट फॉर्म के अंदर इस तरह से बनाए हैं और आठ से दस बनाए हैं, बाकी का डो रख दिया है क्योंकि अगर हम ऐसे ही फ्राई करके भी खाते हैं ना तो ये कोफ्ते बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो मैंने जितनी ज़रूरत थी बस उतने ही कोफ्ते बनाए और इसे हम लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। कोफ्तों को फ्राई करने के बाद मैंने कढ़ाई में से थोड़ा सा ऑयल कम कर दिया और इसमें थोड़े से garam masala डाले और साथ में ही डाला मैंने अनियन का पेस्ट जो मैंने अनियन बॉईल किया था और साथ में डाला है one teaspoon ginger garlic paste और थ्री टू फोर मैंने ग्रीन चिली जो है ना ऐसे स्लाइड करके डाल दिया है और साबुत ही, क्योंकि मुझको ये वाइट ग्रेवी बनानी थी। अगर हम ग्रीन चिली को पीस के डालते ना तो ग्रेवी का कलर चेंज हो जाता। और अब सारे मसालों को हमें अच्छी तरह से भूनना है। मीन्स प्याज और अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ना वो उसको अच्छी तरह से भुनना है जब तक कि अदरक लहसुन की जो स्मेल है वो ख़त्म ना हो जाए। अब मैंने इसमें डाला है one and half teaspoon white pepper powder, salt और क्वार्टर कप के करीब कर्ड डाला है दही। और अब सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से भूनना है जब तक कि दही और सारे मसाले आपस में मिल नहीं जाते और अच्छी तरह से पक नहीं जाते, तब तक हमें इसे भूनना है। मैंने इसे दो मिनट के लिए ना ढक दिया था ताकि ये अच्छी तरह से कुक हो जाए। और ये देखिए मसाला अच्छी तरह से भून चुका है, सारी चीज़ें अच्छी तरह से पक चुकी हैं। तो अब बाकी के मसाले भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून garam masala पाउडर और ये है मेरा कोरमा मसाला पाउडर जिसमें मैंने काजू, मखाने और गुलाब की पंखुड़ियों को पीस के ये पाउडर तैयार किया है, जो हर ग्रेवी के अंदर एक बहुत ही क्रीमी टेक्सचर देता है। तो ये मैंने डाल दिया और सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और एक अच्छी सी क्रीमी ग्रेवी तैयार हो। अब मैंने इसमें डाल दिया है दो से तीन टेबल स्पून के करीब फ्रेश अमूल क्रीम। और अगर आपके घर में ये नहीं है तो आप हाफ कप मिल्क डाल दीजिए, दूध डाल दीजिए, उससे भी एक क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा आपकी ग्रेवी में। अब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो हो जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे कोफ्ते। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखना है और बस लास्ट जो है ना पाँच मिनट बाकी ग्रेवी जब पूरी तैयार होगी तभी हमें ये कोफ्ते डालने हैं। और कोफ्ते डालने के बाद हमें इसे ढक के दम पे पकाना है पाँच मिनट के लिए, क्योंकि सारी चीज़ें पक चुकी हैं, बस कोफ्तों के साथ में ही हमें इसे पकाना है, दम देना है। तो यहाँ पे देखिए मेरी बेवकूफ़ी कि मैं ढक कर इस तरह से हिला रही हूँ। तो कोफ्तों को हमें चम्मच से नहीं चलाना है, बस इस तरह से थोड़ा सा मूव करना है ताकि ग्रेवी में ना कोफ्ते अच्छी तरह से डूब जाए। और पाँच मिनट बाद हमारी जो ग्रेवी है वो तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे ये जो टिक्का बोटी मैंने तैयार ग्रे मैरिनेट करके रखा हुआ था, तो इसे रखे हुए तकरीबन तीन से चार घंटे हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी garam masala powder half teaspoon, kitchen magic masala one teaspoon, और यहाँ पे मैंने कोरिएंडर और ग्रीन चिली की चटनी बनाई है और वो मैं अब इसमें ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करूँगी, क्योंकि अफ़गानी टिक्का बोटी मैं तैयार कर रही हूँ जो ग्रीन कलर में होती है। और अगर आपको ऐसा ग्रीन कलर चाहिए ना तो कोरिएंडर को लास्ट मोमेंट पे पीस के आप डालिए तो कलर जो है ना बहुत अच्छा आएगा। अगर आप पहले से इसे पीस देंगे ना तो थोड़ी देर के बाद वो कलर जो है वो ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे हमारी कोफ्ता करी भी तैयार हो चुकी है, तो अब फ्राई कर लेते हैं हमारे टिक्का बोटीज़ को। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है पैन और उसमें डाल दिया है ऑयल, और ऑयल हल्का सा गर्म होते ही हमें इसमें सारे हमारे जो बोटीज़ है चिकन की वो डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है और एक मिनट तक हम इसे बिल्कुल भी पलटेंगे नहीं, और एक मिनट बाद जब हम एक मिनट हो जाएगा तो हम इसे पलटेंगे, वरना क्या होता है कि जो इसके ऊपर मसाला लगा हुआ है ना, बार-बार पलटने से वो सारा मसाले की कोटिंग निकल जाती है। तो हल्का सा कलर आने के बाद हम इसे निकाल देंगे। और यहाँ देखिए सारी बोटी फ्राई हो चुकी है, तो मैंने ऑयल निकाल दिया और सारी बोटी को ये पैन में डाल के एक कोयले का धुआं है ना मैं दूंगी ताकि बारबेक्यू का फ्लेवर भी इसमें आ जाए, और ढक के इसे रख दिया है ताकि धुआं लगते ही ना इसकी एक अच्छी सी खुशबू सारी बोटी में आ जाए। तो यहाँ पर हमारे जो अफ़गानी टिक्का बोटी जो है बन के बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। तो इसे हम सर्व करेंगे तंदूरी रोटी के साथ में। तो आज का मेरा व्लॉग यहीं तक था। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। तो फिर मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में बहुत जल्द। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।